तो आज के वीडियो में हम आने वाले सबसे सस्तर ट्रैपोट की बात करेंगे जो आपको कितने में मिलेगा कैसा है यह वैल्ली फॉर मनी है भी या नहीं कितनी हाइट है इसकी इसकी लोड कैपेसिटी कितनी है यह सब पॉइंट हम लोग देखेंगे इस वीडियो में तो अमेजोन की पैकिंग को अनपैक करते हैं तो यह एक नॉर्मल बबल रैप के अंदर रैप टप होकर हमको मिलता है इसका जो बॉक्स है वो पूरा प्लेन है कमपनी की तरफ से कोई भी एडवर्टाइजमेंट नहीं की गई है प्रोड़क की किसी भी तरफ से कमपनी ने पैक पाउच को देखते हैं कि इस पाउच में हमको क्या क्या मिला है ट्रैपोड के साथ तो इसमें सबसे पहले हमको मोबाइल होल्डिंग क्लिप मिलती है जो कि हमारे ट्रैपोड के उपर लगेगी और यह स्ट्रेच होती है 5.5 cm से तो 8.8 cm तक जो कि मोबाइल फोन के लिए सफ पर तो यह रहा हमारा ट्रैपोड इसको इसका जो इंटरफेस है वो अलुमिनम बॉडी इंटरफेस है और यह काफी स्ट्रॉंग दिख रहा है यह वैल्य फो मनिय ट्रैपोड है इसमें जो प्लास्टिक यूज कि है यह भी काफी अच्छा है अब बात करते हैं इसके लोक् ऑपको मिल जाता है पहले मैं यह क्लिप लगा लेता हूं लगा के लिखा देता हूं आपको इसे बस सिंप्ली इस नत के ओपर रखना है अनप माना क्लॉक है यह सही से हमारे ट्रैपोड से अटख हो जाय है इसके नीचे के साइड में क्नॉप दिया गया है जिसकी मदद निकालके fix कर देता हूँ अगर आपने इसके lock नहीं लगा है तो ये stable नहीं रह पाएगा तो आप इसके lock लगा देना मैं जल्दी-जल्दी इसका locks लगा लेता हूँ तो अब lock लगाने के बाद में मैं आपको phone भी लगा के दिखा देता हूँ कि इसमें कैसे लगता है phone ये tripod का जो head है वहाँ fourth height extension liver हमको भी देखने को मिल जाता है जो कि इसकी final height है और ये raise करने के बाद में इसकी final height है वो 105 cm हमको यहाँ पर देखने को मिल जाती है इसके जो legs है वहाँ आपको एक rubber grip मिल जाती है बहतर stability के लिए अब बात करते हैं इसके angles की तो इसमें swivel function है जिसका मतलब ये है कि आप इसे किसी भी direction ने किसी भी तरीके से shoot कर सकते है और ये आपको stable output ही देगा वीडियो में और mobile के back side में हमको एक bubble level tester मिल जाता है जो कि horizontal surface detect करने के लिए होता है कई बार surface horizontal नहीं होता है तो ये tester बस ये ही चेक करने के लिए कि service level सेम है या नहीं अगर नहीं है तो हमको ये जो bubble है इसको center में लेके tripod stable करना पड़ेगा बहतर वीडियो shooting के लिए अब बात किजाए इसके review की तो मैंने ये product एक हफता personally उसकी है और results ये है कि ये इतना ज़्यादा sturdy नहीं है इसकी जो aluminum body है वो काफी thin है जिसकी वज़े से ज़्यादा load आने पे ये band भी हो सकता है overall इसकी pricing के साब से देखा जाए तो ये value for money tripod है इसमें जो plastic ये ये भी काफी अच्छा है 500 से भी कम price में इससे ज़्यादा और क्या ही expect करोगे इसकी price and sellers जो है वो vary होते रहते है बात कीज़े इसकी pricing की तो मैंने 469 रुपीज में online purchase किया है Amazon से इसका जो product page है वो open होने के बाद में आपको new 9 from में जाना पड़ेगा जो कि इसके new 9 sellers है इस option पे click करने के बाद में आपको हर seller के अपनी special price देखने को मिलेगी आपको जो भी seller convenient लगता है price की according आप उससे purchase कर सकते है so guys आज की वीडियो में बस इतना ही video like कीजिए share कीजिए अपने friends के साथ में अगर आपने अभी तक channel को subscribe नहीं किया है तो please जाके subscribe कीजिए so guys आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते हमारे next video में तब तक के लिए बाई बाई